नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे, एक प्रश्न है यूपीएससी 2016 में आया है। इसके आने की बहुत ज़्यादा कई कई बार इसका तो कहीं भी प्रयोग कर सकते हैं। शासन क्या है, सुशासन क्या है, नैतिक शासन क्या है और niti shastra इसके मामले में क्या कहता है। 2016 में आईएएस में आया हुआ है मेंस में। और मैं देखिए मैं आपको सरल शब्दों में समझा देता हूँ। शासन, मैंने इसके लिए एक आकृति बनाई है, सुशासन के लिए दो और नैतिक शासन के लिए तीन। देखिए, जहाँ कहीं भी सरकार है और सरकार का काम है, जो सरकार के काम करने के नियम हैं, जो सरकार के काम करने के आधार हैं, अगर सरकार उससे चल रही है, राज्य है तो शासन है, राज्य के काम ही सरकार है, सरकार के काम ही शासन है। शासन शब्द का आशय किसी व्यवस्था में सरकार के क्रियाकलाप से है। कुछ निश्चित नियम हुए, कुछ निश्चित कानून हुए, उसी से संचालन करते हैं, यही संचालन शासन कहा जाता है। जनता की भूमिका इसमें कम से कम मानिए, नगण्य समझिए, शून्य। अब आगे आते हैं सुशासन पे। सुशासन, सु माने अच्छा शासन, अच्छा शासन, अच्छा, अच्छा कैसे हो गया? यहाँ पर सरकार तो काम करती ही करती है, इसके अलावा सरकार की नीतियों को प्रभावित करने के लिए हित समूह भी होते हैं और हित समूह लोक हित में होते हैं। इस प्रकार की शासन व्यवस्था जहाँ कुछ निश्चित नियम तो हैं, लेकिन इसके साथ साथ विभिन्न हित समूहों का भी ध्यान रखा जा रहा है, मतलब जनता की थोड़ी सी भागीदारी इसमें है, इसे कहा जाता है सुशासन। संसा समाज या राज्य के प्रत्येक व्यक्ति इसका लाभ ले सके, उसको लाभ मिल जाए, ऐसी व्यवस्था करने का प्रयत्न करता है सुशासन। अब तीसरी बात करते हैं नैतिक शासन की। अगर सरकारी नीति में और सुशासन के साथ नैतिकता और शामिल हो जाए, अर्थात उत्तरदायित्व की भावना हो, ईमानदारी आए, नेतृत्व का नेतृत्व की नेतृत्व कौशल हो, उत्तरदायिता उत्तरदायित्व हो, जवाबदेहिता हो, जनता के साथ फ्रेंडली व्यवहार हो, अगर ये सब चीज़ें शामिल की जा रही हैं तो नैतिक शासन कहा जाता है। हम दोबारा समझते हैं शासन क्या है। सरकार का शासन, सुशासन में थोड़ा सा जनता का आ, रोल बढ़ गया है, और जबकि शासन में नगण्य था, और नैतिक शासन में जनता आप जनता और या राज्य कहिए या सरकार कहिए या कानून कहिए या शासन कहिए, जनता के प्रति उत्तरदायित्व होता है, ईमानदार होता है, वस्तुनिष्ठता होती है, सत्यनिष्ठता पाई जाती है और नैतिकता प्रत्येक शासन के प्रत्येक पहलू पर विद्यमान होती है। इसे ही कहते हैं नैतिक शासन। मैं niti shastra की आगे भी वीडियो आपको देता रहूँगा। क्या ये प्रश्न आपकी समझ में आ गया है? कमेंट करके बता दीजिएगा बस। Have a nice day, bye. दो प्रश्न रोज आते रहेंगे। Have a nice day, bye.